हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है Suman Kitchen में आपका। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू का मिनी कचौरी। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए और कैसे बनाएंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये बहुत ही क्रंची और बहुत ही क्रिस्पी बना हुआ है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। बहुत ही आसानी से ये रेसिपी बन जाती है। तो इस कचौरी को हम सुबह नाश्ते में या शाम के टी टाइम पे हम कभी भी इसे इजीली बना सकते हैं। बहुत ही आसान है इसे बनाना और बहुत ही टेस्टी बनता है, बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बॉल में हम एक कप मैदा लेंगे और इसके अंदर हम थोड़ा सा हाफ टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से। और इसमें मैं तीन से चार टेबल स्पून देसी घी डाल रही हूँ और यहाँ पे आप ऑयल भी ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छा से हम मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने इसे मिक्स कर लिया है। इस तरीके से बंध जाए तो ये अच्छा से मोयन तैयार है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका डो लगाएंगे और हमें रोटी जैसा डो नहीं लगाना है, थोड़ा रोटी से सख्त लगाना है। तो आप देख सकते हैं ये डो तैयार हो चुका है। तो इसे हम ढक के दस मिनट के लिए रख देंगे। तो इधर हमारा डो सॉफ्ट हो रहा है, तब तक हम पैन रख लेते हैं गैस पे और तैयार कर लेते हैं इसका मसाला। तो इसमें हम दो टेबल स्पून ऑयल डाल रहे हैं, एक चुटकी हींग, हाफ टेबल स्पून सौंफ और हाफ टेबल स्पून मैं जीरा डालूंगी इसमें। इसे थोड़ा सा भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं जीरा भून चुका है। तो इसमें दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटा हुआ हम ऐड करेंगे और थोड़े सा हम इसे फ्राई कर लेंगे। उसके बाद से हम यहाँ पे लिए हैं चार से पाँच बॉयल आलू और इसे बारीक मैश कर लिया है हमने और इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। आलू के साथ ही इसमें हम नमक ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से। वन फोर्थ टेबल स्पून धनिया powder, half tablespoon chaat masala, half tablespoon कोई सा भी आप मैगी मसाला या एम डी एच मसाला, कोई सा भी मसाला इसमें डाल सकते हैं चटपटा करने के लिए। और इसे हम दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसे अच्छा से हमने दो मिनट तक भून लिया है, मसाला पक चुका है आलू के अंदर। तो अब इसमें बारीक कटा हुआ हम हरा धनिया ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हरा धनिया हमने मिक्स कर दिया है। अब गैस को हम ऑफ कर देंगे, यहाँ पे मसाले को ठंडे होने देंगे।
चलिए हम आटा को चेक कर लेते हैं। तो इसे हाथ से हम थोड़ा और चिकना करेंगे इस तरीके से मसल कर। और यहाँ पे आटा बिल्कुल रेडी है। तो चलिए इसे छोटे-छोटे लोई कट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, हमें छोटी साइज़ की कचौरियाँ बनानी है तो हम बिल्कुल छोटे-छोटे इसके लोई तैयार किए हैं। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं इस साइज़ के हमने बनाया हुआ है। तो जितना हमारा कचौरी का हमने पेड़ा तैयार किया है उतना ही हम इसका भी बॉल तैयार कर लेंगे आलू का। इस तरीके से बॉल तैयार करके कचौड़ी बनाना बहुत ही आसान होता है। तो इस तरीके से हमने बॉल तैयार कर लिया, आप देख सकते हैं। तो चलिए इसे कचौड़ी तैयार करते हैं। सबसे पहले एक बॉल को हम लेंगे और इस तरीके से इसको गोल शेप करके हाथों से हम इसे एक कटोरी का शेप दे देंगे। थोड़ा सा फैलाएंगे इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं इसे बेलना नहीं है हमें, हमें हाथों से ही इसे इस तरीके से हमने फैला लिया है और इसमें एक बॉल डालकर इस तरीके से हम पैक कर देंगे चारों तरफ से। आप देख सकते हैं कितने आसानी से ये पैक हो चुका है। थोड़ा सा हम इसे प्रेस कर देंगे ऊपर से। तो तैयार है कचौड़ी बनकर। इसी तरीके से हम सारे कचौड़ी को तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये बॉल जब बना लेते हैं हम आलू का तो बहुत आसानी से भर जाता है। ये देखिए बनकर दूसरा कचौड़ी भी तैयार हो गया है। तो इसी तरीके से हम सारे कचौड़ी को तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं सारे कचौड़ी को हमने तैयार कर लिया है। तो चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। गैस ऑन करके हमने ऑयल गरम कर लिया है और यहाँ हम कचौड़ी को डाल रहे हैं। यहाँ पे ध्यान रखना है कि बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें कचौड़ी को तलना है। शुरू के दो से तीन मिनट हम लो टू मीडियम फ्लेम पे तलेंगे पलट पलट के। उसके बाद से हम थोड़ा सा गैस को तेज़ करेंगे ताकि ये अच्छा से फ्राई हो और क्रिस्पी बने। इसके लिए हमें बिल्कुल हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये दो से ढाई मिनट हमने पलट पलट के कचौड़ी को लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा गैस को हम तेज़ कर देंगे। तो आप देख सकते हैं इसका कलर। तो कुल मिला के चार से पाँच मिनट फ्राई करने में लगे हैं और यहाँ पे कचौड़ी बन के बिल्कुल रेडी है और कलर भी आप देख सकते हैं उतना ही क्रिस्पी बना हुआ है और इस तरीके से इसका कलर आया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए कचौड़ी बिल्कुल रेडी है, अब इसे निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम सारे कचौड़ी को फ्राई कर लेंगे।
तो आप ये देख सकते हैं हमने निकाल लिया। तो फ्रेंड्स, हमने सारे कचौड़ी को फ्राई करके रेडी कर लिया है और ये आप हरे धनिए की चटनी के साथ या टमाटो सॉस या दही किसी भी चीज़ के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।